हलो साथियों, नमस्कार, मैं आसीज कुमार, आपके अपने प्यारे स्यूट्यूब चैनल सन्राजरेल अपडेट में आप सभी लोग का हरदिक स्वात करता हूँ साथियों, आज आप लोग के बीच में, मैं HRMS लीव मोडूल के उपर एक वीडियो लेका आया हूँ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो लीव मोडूल है, उसमें आप अपना जो लीव है, उसका अप्लिकेशन कैसे सम्मिट कर सकते हैं, किस परकार से जितने सारे छूटियां हैं, उसको आप ले सकते हैं तो साथियों, वीडियो सुरू करने से पहले, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जदे से जदे हो सके रेल भाई बंदू में सेर करें क्योंकि साथ यों सेर करने से आपके रेल भाई बंदू जितने सारे हैं उनको भी फाइदा मिलेगा प्लस में हमें मोटिवेट होने का आफसर मिलता है क्योंकि साथ यों मैं आपके लिए इतना मेहनत करके वीडियो लाता हूं और आप उसे नहीं देखेंगे लाइक सेर नहीं करेंगे तो फिर हमारे वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं रा जाता है तो साथियों जैसा कि मैं पिछले वीडियो में मैं आपको बताया था कुछ दिन पहले कि जो एक railway board का later आया था उस later में बताया गया था कि जितने सारे लीव railway में छुट्टी है वो सारे को online कर दिया जाएगा HRMS के portal पर उसे अपडेट कर दिया जाएगा और जितने सारे offline जो आवेदन देते थे phone call देते थे करके छुट्टी को sanction करवाते थे वो सारे बंद हो जाएंगे ऐसा मैं आपको बताया था लेकिन साथ उसमें टेम बताया था कि ये मोर्डूल आने में थोड़ टैम लगेगा ये अगस्तक में आ सकता है तो साथियों उसका इंतजार सभी रेल्वे करमचारी बहुत जोड़ सोर्श कर रहे थे कि आखिर ये किस परकार हम HRMS में छुट्टी लगा सकते हैं और ये छुट्टी online कैसे संक्षेन होगा तो साथियों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इंतजार की घड़ी वो अब खत्म हो गई अब आप लोग के बीच में HRMS में एक और अप्लिकेशन को या फोल्डर को एड़ किया गया है उप्शन को जिसमें आपको बताएंगे कि जो HRMS में online लीव लेने का वो किस परकार से ले सकते हैं और उसमें क्या-क्या सुबधाय मिलेगी कि क्या उसमें आरेच या जो सी यार ड्यूटी है वो किस परकार से हम ले सकते हैं आपको मैं प्रोजर में HRMS अप्लिकेशन खोल के दिखाऊंगा और बताऊंगा कि इसमें किस परकार से किया जाएगा तो साथियों चलिए मैं आपको लिए चलता हूं उसके उपर जैसा कि साथियों देख रहे हैं कि हम कैप्चर और कि एड़ी पासवर्ट डाल के HRMS में लॉग इन हो चुके हैं लॉग इन होने के बाद देखिए अब आपका यहां पे जो आईरो का बटम है उस पर हम क्लिक करते हैं अब देखिए साथियों जब यहां पे क्लिक करने के बाद बहुत सारा इंटरफेस खुल के आया है तो जिसमें आपको दिख रहा है लिब मेनेजमेंट का एक आप्शन दिख रहा है उस पर हम क्लिक करते हैं देखिए लिब मेनेजमेंट है उस पर क्लिक किए अब साथियों यही जो है अभी कुर्या रहा है इसमें तो इसमें जो हमारा system है उम्मे है इसने अभी डिवीजन अपडेट नहीं कर पाया है डाटा को अपडेट नहीं कर पाया है जिसके बज़गे से यहहीं पर आके अस्टाउप हो रहा है तो जैसे लेकिन यहां पर नहीं खुल रहा है तो जैसे ही हमारा भी खुलने लगएगा अपडेट हो जाएगा तो मैं इसको उपर आपके लिए complete video लेके आऊंगा तो साथियों आपको जब मैं Chrome ब्रोजर में लेके गया और वहाँ पर जो लीव management था उसके उपर क्लिक किया तो access denied link के page खुल रहा है उसके बाद आगे की परकिरिया नहीं हो रहा है तो साथियों इसमें हुआ क्या है कि अभी बहुत सारे zone division है वो नया होने के कारण अभी पूर्ण रूप से update नहीं कर पाये हैं सारे लोग system को उसको upload नहीं कर पाये हैं जिसके बज़ा से ये इस परकार का error आ रहा है तो साथियों जब तक हमारे पास उसका फुल नहीं खुल पाएगा तब तक मैं आपको इसके बारे में कैसे बता पाऊंगा तो साथियों इंतजार कीजिए ये जल्द ही हमारे system पे हमारे हरे में साइडी पे भी upload हो जाएगा हमारे division या zone के द्वारा जो भी अभी नहीं किया है वह हो जाएगा उसके बाद मैं फिर एक video लेकर आऊंगा और उसमें clear करूंगा और step by step बताऊंगा कि किस परकार से आप CL ले सकते हैं किस परकार से लेपी ले सकते हैं या चुट्टी को किस परकार से बता नहीं पाएंगे क्योंकि system ही नहीं आगे खुलता है तो साथियों मैं उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण और फाइदे मंद होगा क्योंकि आपको इतना तो दिख रहा है भी कि इसमें HRMS में एक application जो है एक folder है वो हमारे लिए और तब तक धन्यवाद